Hello friends, welcome to my YouTube channel Exam and Exam. This is Static GK in Hindi set number 16 and History part 6. So let's start. Question number one. प्राचीन भारत में चिकित्सक के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो चरक, सुश्रुत एंड वाग्भट को चिकित्सक के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर टू, चरक किसके राज चिकित्सक थे? तो कनिष्क के राज चिकित्सक थे Charak. Question number three, Maurya वंश के बाद किस वंश ने आकर मगध राज पर शासन किया? तो शुंग वंश ने शासन किया। क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय रंगमंच में यवनिका किसने शुरू किया था? तो ये यूनानियों ने शुरू किया था। क्वेश्चन नंबर फाइव, बीजक का संबंध किस महापुरुष से है? तो कबीर से संबंध है बीजक का। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सूफिया कलाम जो एक प्रकार का भक्ति संगीत है वह कहाँ की विशेषता है? तो ये कश्मीर की विशेषता है। Question number six, sorry question number seven, Bharat में सिविल सेवाओं का सूत्रपात किस, किसने किया? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया। क्वेश्चन नंबर एट, दिल्ली के कुतुब मीनार का पूरा करने का श्रेय किसे जाता है? तो इल्तुतमिश को जाता है कुतुब मीनार पूरा करने का समय। क्वेश्चन नंबर नाइन, संत कबीर के गुरु का क्या नाम था? तो रामानंद था संत कबीर के गुरु का नाम। क्वेश्चन नंबर टेन, अजमेर के किस सूफी फकीर की दरगाह है? तो मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सितार का जनक किसे माना जाता है? तो आमिर खुसरो को सितार का जनक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, विजयनगर राज्य की स्थापना किसने की थी? तो संगम शासक हरिहर और बुक्का ने की थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, विजयनगर साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की थी? तो कृष्णदेव राय ने संधि की थी पुर्तगालियों के साथ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? तो बाबर के समकालीन थे कृष्णदेव राय। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तालीकोट की लड़ाई पंद्रह सौ पैंसठ में ईस्वी में किसके बीच में हुई थी? तो विजयनगर साम्राज्य और दक्षिण के राजाओं के बीच में तालीकोट की लड़ाई हुई थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, विजय स्तंभ का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया था? तो राणा कुंभा के द्वारा विजय स्तंभ का निर्माण करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बाबर ने प्रसिद्ध तुगलमा युद्ध नीति का प्रयोग कब किया था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध में बाबर ने तुगलमा युद्ध नीति का प्रयोग किया था। क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत में सबसे पहले तोप का प्रयोग किसने किया था? सबसे पहले तोप का प्रयोग बाबर ने किया था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, बाबर ने किस युद्ध में जिहाद का नारा दिया था? तो खानवा का युद्ध में बाबर ने जिहाद का नारा दिया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, खानवा का युद्ध बाबर ने किस राजपूत राजा के बीच में हुआ था? तो राणा सांगा और बाबर के बीच में खानवा का युद्ध हुआ था। यह सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी को हुआ था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बाबर की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो यह आगरा में हुई थी बाबर की मृत्यु।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, सबसे पहले भारत में किस आयोग ने प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा पर ध्यान दिया था? तो चार्ल्स आयोग ने सबसे पहले प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा पर ध्यान दिया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, औपनिवेशिक भारत में भारतीय भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन की स्थापना किसने की थी? तो पंडिता रमाबाई ने किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, गांधी जी को क्या माना जाता है? तो दार्शनिक अराजकतावादी माना जाता है गांधी जी को, दार्शनिक अराजकतावादी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, गुरुदेव के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, दूसरे एंग्लो मैसूर युद्ध में सब में बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो वॉरेन हेस्टिंग्स थे बंगाल के governor general. Question number twenty seven, Anglo Muslim school की स्थापना किसने की थी? सर सैयद अहमद खान ने एंग्लो मुस्लिम स्कूल की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, सत्यशोधक सभा की स्थापना, सत्यशोधक सभा की संस्थापक महाराष्ट्र में कौन थे? तो ज्योतिबा फूले थे सत्यशोधक सभा के संस्थापक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किसने शुरू किया था? तो सिपाहियों ने अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह स्टार्ट किया था। Question number thirty, Cape of Good Hope के रास्ते भारत तक समुद्री रास्ते की खोज किसने की थी? तो वास्को डी गामा ने की थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, भारत विश्वविद्यालय अधिनियम किसने पारित किया? तो लॉर्ड कर्जन ने भारत विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया था। Question number thirty two, Pitt's India act सत्रह सौ चौरासी के अंतर्गत किसे स्थापित किया गया? तो नियंत्रण बोर्ड को स्थापित किया गया था पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। Question number thirty three, East India Company का अंतिम गवर्नर जनरल और क्राउन के अधीन पहला वायसराय कौन था? तो Lord Canning. Question number thirty four, कौन सा उपन्यास जिसे बंगाली देशभक्ति का बाइबल कहा गया, जो भारत के स्वतंत्रता सेनानियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बना था? तो Anand Math. Question number thirty five, British शासन के दौरान मद्रास में रैयतवाड़ी प्रणाली की शुरुआत किस गवर्नर जनरल ने की थी? तो थॉमस मुनरो ने किया था रैयतवाड़ी प्रणाली की शुरुआत। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो वारन हेस्टिंग थे भारत के पहले governor general. Question number thirty seven, Bharat में आने वाला पहला अंग्रेजों का जहाज कौन सा था? तो ये रेड ड्रैगन था, पहला जहाज अंग्रेजों का जो भारत आया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, भारत में सिविल सेवा में चुने गए पहले और दूसरे भारतीय कौन थे? तो पहले थे सत्येंद्र नाथ टैगोर, जिनको चुना गया था अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में, और सुरेंद्र बनर्जी अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में चुना गया था, दो दूसरे थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भारत में पुर्तगाली शक्ति की वास्तविक संस्थापक कौन सा पुर्तगाली गवर्नर था? तो अल बुकर्क था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, नए भारत का पैगंबर किसे कहा जाता है? तो राजा राम मोहन रॉय को नए भारत का पैगंबर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल ने भारत में डाक टिकट शुरू किया था? तो लॉर्ड डलहौजी ने डाक टिकट स्टार्ट किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, किसने कहा था सत्य परम तत्व है और इस और वह ईश्वर है? तो मोहनदास करमचंद्र गांधी मतलब महात्मा गांधी ने कहा था। क्वेश्चन फोर्टी थ्री, सीमांत गांधी के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो ये अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है सीमांत गांधी के नाम से। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, किसने कहा था महात्मा गांधी अर्धनंग फकीर है? तो विंस्टन चर्चिल ने कहा था। Question number forty five, Indian civil services में भारतीयों के लिए प्रवेश को किस गवर्नर संभव किया? तो लॉर्ड डलहौजी ने इंडियन सिविल सर्विसेज में भारतीयों के लिए प्रवेश द्वार खोला था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, भारत में सिविल सेवा का जन्मदाता किस गवर्नर को माना जाता है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा जब भारत के कालीकट आया उसका स्वागत किस भारतीय राजा ने किया था? तो जमोरिन ने किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, पृथ्वीराज रासो किसके द्वारा लिखा गया है? तो चंदवर दाई के द्वारा लिखा गया है पृथ्वीराज रासो। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में स्थित है दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग किस काल को माना जाता है? तो गुप्त काल को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, प्राचीन भारत के विख्यात चिकित्सक धन्वंतरी किसके दरबार में थे? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे, जिनको विक्रमादित्य भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण किसने कराया था? चालुक्य ने विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण करवाया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, सिकंदर महान का शिक्षक कौन था? अरस्तु थे सिकंदर महान के शिक्षक। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, गंधार किसके शासनकाल में विकसित हुई थी? तो कुषाण काल में गंधार विकसित हुआ था। क्वेश्चन फिफ्टी फाइव, वराहमिहिर कौन थे? तो भारतीय गणितज्ञ और खगोलज्ञ थे वराहमिहिर। क्वेश्चन फिफ्टी सिक्स, पुलकेशिन द्वितीय किस वंश का महानतम शासक था? तो चालुक्य वंश का महानतम शासक था पुलकेशिन द्वितीय। क्वेश्चन फिफ्टी सेवन, अपवाह तंत्र का निर्माण किस सभ्यता के लोगों ने किया था? तो सिंधु घाटी के, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने अपवाह तंत्र का निर्माण किया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, हड़प्पा वासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो कपास के उत्पादन में सर्वप्रथम थे। क्वेश्चन फिफ्टी नाइन, हड़प्पा काल में मिट्टी से बनी आकृतियां को क्या कहा जाता है? तो टेराकोटा कहा जाता है हड़प्पा काल में मिट्टी से बनी आकृतियां को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो दयाराम साहनी 1922 में खोज किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, आर्यों का एक जाति कहने वाला पहला यूरोपियन कौन था? तो मैक्स मूलर थे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, भगवान बुद्ध ने किस स्थान पर प्राण त्याग दिए थे? तो कुशीनगर में भगवान बुद्ध ने अपना प्राण त्याग दिए थे। Question number sixty three Mount Abu में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर किसने बनाया था? तो वास्तुपाल और तेजपाल ने बनवाया था माउंट आबू में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर। Question number sixty four Pallava वंश ने किस नगर से शासन शुरू किया था? तो कांचीपुरम से शासन शुरू किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? तो बौद्ध धर्म है। जैनियों के पहले तीर्थंकर कौन थे? तो ऋषभ देव थे जैनियों के पहले तीर्थंकर। Question number sixty seven prince of pilgrims नाम से किसे दिया गया था? तो हेनसांग को दिया गया था प्रिंस ऑफ़ पिलग्रिम्स। कादम्बरी किसके द्वारा लिखी गई है? तो बाणभट्ट के द्वारा कादम्बरी लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन किस, किसे द्वितीय अशोक के नाम से भी जाना जाता है? तो कनिष्क को द्वितीय अशोक के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी कौन सा अंतिम बौद्ध राजा था जो संस्कृत को महा, संस्कृत के महान विद्वान और लेखक थे? तो हर्षवर्धन, वो संस्कृत के महान विद्वान और लेखक थे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन बुद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन से हैं? तो बुद्ध धर्म और संघ है बुद्ध धर्म के त्रिरत्न। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन कब आया? तो कलिंग युद्ध के बाद परिवर्तन आया। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री किस ग्रंथ में राजतंत्र के बारे में विवेचन उपलब्ध है? तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र में उपलब्ध है। Question number seventy four Khajuraho के मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो चंदेल राजपूत ने खजुराहो के मंदिर का निर्माण कराया था। Question number seventy five Banabhatta किस सम्राट का राज दरबारी कवि था? तो हर्षवर्धन का राज दरबारी कवि था Banabhatta. Question number seventy six Mohammad Ghori विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए किस जनरल को नियुक्त किया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को नियुक्त किया था। Question number seventy seven Mahabalipuram का सब पेगोड़ा का निर्माण किसने कराया था? तो पल्लव नरेश नरसिंह वर्मन ने करवाया था। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट गुप्त शासन के दौरान महान खगोल विज्ञानी तथा गणितकार कौन था? तो आर्यभट्ट थे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य किस विद्या केंद्र से संबंधित था? तो तक्षशिला से संबंधित था। क्वेश्चन नंबर एटी महाभाष्य किसने लिखा था? तो पतंजलि ने लिखा था Mahabhashya. Question number eighty one Pandya साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? मदुरै थी पांड्य साम्राज्य की राजधानी। क्वेश्चन नंबर एटी टू महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण किस पल्लव शासक ने कराया था? तो नरसिंह वर्मन ने कराया था। क्वेश्चन नंबर एटी थ्री यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानियों को भारत से बाहर निकाला था। क्वेश्चन नंबर एटी फोर पुरालेख विद्या का अभिप्राय क्या होता है? ये होता है शिलालेखों का अध्ययन।
क्वेश्चन नंबर 85 बौद्ध धर्म किस वंश से संबंधित था? तो शाक्य वंश से संबंधित था बौद्ध धर्म। क्वेश्चन नंबर 86 त्रिपिटक किनका धार्मिक ग्रंथ है? तो बौद्धों का धार्मिक ग्रंथ है त्रिपिटक। क्वेश्चन नंबर 87 जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन थे? तो महावीर थे जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक। क्वेश्चन नंबर 88 अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म को अपनाया था? उपगुप्त से प्रभावित होकर अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था। क्वेश्चन नंबर 89 मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र कौन कौन सा था? तो तक्षशिला था। क्वेश्चन नंबर 90 किसने अर्थशास्त्र की रचना की थी? तो कौटिल्य ने, जिसका, जिनका नाम चाणक्य था, उन्होंने अर्थशास्त्र की रचना की थी। क्वेश्चन नाइन्टी वन कनिष्क की राजधानी का नाम क्या था? तो पुरुषापुरा था कनिष्क की राजधानी का नाम। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी टू गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी, वह कौन था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय थे। क्वेश्चन नाइन्टी थ्री किस चोल राजा ने शिवपाद शेखर की उपाधि धारण की थी? राजराज प्रथम ने उपाधि, शिवपाद शेखर की उपाधि धारण की थी। क्वेश्चन नंबर 94 राष्ट्रकूट राजवंश का संस्थापक कौन था? तो दंती दुर्ग था। क्वेश्चन 95 गुप्त युग में कौन सा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था? तो नालंदा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था गुप्ता पीरियड में। क्वेश्चन नंबर 96 सिंधु घाटी की लिपि कौन सी है? तो ये अज्ञात लिपि है अज्ञात लिपि है। क्वेश्चन नंबर 97 सिंधु घाटी के शहरों की गलियाँ कैसी थी? तो चौड़ी थी और सीधी थी। क्वेश्चन नंबर 98 महावीर की माता का क्या नाम था? तो त्रिशला था महावीर की माता का। क्वेश्चन नंबर 99 लॉर्ड महावीर की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो पावापुरी में हुई थी लॉर्ड महावीर की मृत्यु। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजपूत कौन था? तो मेगास्थनीज था। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड वन हड़प्पा काल में तांबे की, तांबे के रथ की खोज किस स्थान पर हुई थी? तो दैमाबाद जो महाराष्ट्र में है, वहाँ पे तांबे की रथ मिली थी। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड टू महावीर स्वामी यति कब कहलाए? तो घर त्यागने के बाद वो यति कहलाए। क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड थ्री मोहनजोदड़ो के स्नानगार के पश्चिम में स्थित स्तूप का निर्माण किस काल में किया गया था? तो कुषाण काल में किया गया था। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड फोर सिंध का बाग या मृतकों का टीला हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा गया है? तो मोहनजोदड़ो को कहा गया है। क्वेश्चन वन हंड्रेड फाइव ऐसा कौन सा प्रथम सूफी साधक था जिसने अपने आप को अनहलक घोषित किया था? तो मंसूर हल्लाज ने अपने आप को हलक घोषित, अनहलक घोषित किया था। क्वेश्चन वन हंड्रेड सिक्स हिंदुस्तान तलवार के ज़ोर पर जीता गया था, यह कथन किसने कहा? तो लॉर्ड एल्गिन द्वितीय ने कहा था। क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड सेवन किस सुल्तान ने एक रोज़गार विभाग, एक दान विभाग और एक परोपकारी चिकित्सालय की स्थापना की थी? तो फिरोज तुगलक ने किया था। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड एट दिल्ली का पहला प्रभुता संपन्न सुल्तान कौन था? तो इल्तुतमिश था, दिल्ली का पहला प्रभुता संपन्न सुल्तान। क्वेश्चन वन हंड्रेड नाइन शाहजहां का प्रसिद्ध तख्त ताउस कौन ले गया था? तो फारसी आक्रामक अहमद शाह अब्दाली ले गया था। क्वेश्चन नंबर 110 प्रसिद्ध तख्त ताउस किस मुगल भवन में रखा गया था? तो लाल किले में निर्मित दीवाने आम में रखा गया था। क्वेश्चन नंबर 111 शेरशाह सूरी की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो कलिंजर में हुई थी शेरशाह सूरी की मृत्यु। क्वेश्चन नंबर 112 प्राचीन चोल साम्राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? तो उरैयूर में थी प्राचीन चोल की राजधानी। क्वेश्चन 112 प्राचीन चोल की साम्राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? तो उरैयूर में थी। क्वेश्चन नंबर 113 तराइन की पहली लड़ाई कब हुई थी? तो ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन की पहली लड़ाई हुई थी। क्वेश्चन नंबर 114 तराइन की पहली लड़ाई में किसके बीच हुई थी? तो मोहम्मद गौरी पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुई थी तराइन की पहली लड़ाई। तराइन की पहली लड़ाई में कौन विजय रहा था? तो पृथ्वीराज चौहान विजय रहा था तराइन की पहली लड़ाई में। क्वेश्चन नंबर 116 तराइन की दूसरी लड़ाई कब हुई थी? तो एक साल बाद हुई थी, ग्यारह सौ बानवे में हुई थी और इसमें मोहम्मद गौरी जीत हुआ था, मोहम्मद गौरी की जीत हुई थी। क्वेश्चन नंबर 117 दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? तो नसीरुद्दीन का प्रधानमंत्री था बलबन। क्वेश्चन नंबर 118 सबसे अधिक मंगोल आक्र, आक्रमण किसके शासनकाल में हुए थे? अलाउद्दीन खिलजी के शासन अलाउद्दीन खिलजी के शासन में सबसे ज्यादा मंगोल आक्रमण हुए थे। क्वेश्चन नंबर 119 विष्णु के 10 अवतारों की जानकारी का स्रोत किस पुराण में है? जानकारी का स्रोत किस पुराण में है? मिस्टेक हो गया। किस पुराण में है? तो ये मत्स्य पुराण में है। बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक के स्थान पर भेजा था, तक्षशिला भेजा था। क्वेश्चन नंबर 121 गुप्तकालीन चांदी के सिक्कों को क्या कहा, क्या कहते थे? तो रुपयक कहते थे। क्वेश्चन नंबर 122 पुहार नगर की नींव किस चोल शासक ने रखी थी? तो करिकला पुहार ने रखी थी। क्वेश्चन 123 चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया था? तो नरसिंह वर्मन ने पराजित किया था। क्वेश्चन नंबर 124 सिकंदर महान की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो बेबीलोन में हुई थी सिकंदर महान की मृत्यु। किस यूनानी राजपूत ने इंडिका लिखी थी? तो मेगास्थनीज ने इंडिका लिखी थी। क्वेश्चन 126 किस, किसने अर्थशास्त्र की रचना की थी? तो कौटिल्य ने अर्थशास्त्र की रचना की थी। इतिहास का जनक किसे माना जाता था? हेरी, हेरी, हेरोडोटस को इतिहास का जनक माना जाता है। क्वेश्चन का नंबरिंग छूट गया। क्वेश्चन 127 भारत सरकार द्वारा प्रयोग में आने वाला शक संवत किसने, किसने प्रारंभ किया था? तो कनिष्क द्वारा प्रारंभ किया गया था। क्वेश्चन नंबर 128 and this is the last question of this set. Bharat का राष्ट्रीय पंचांग किस काल पर आधारित है? तो शक काल पर आधारित है। तो प्लीज फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, ताकि हम अधिक से अधिक वीडियो हम पोस्ट कर सके। इसमें कंप्यूटर साइंस होंगे, जनरल साइंस होंगे, हिस्ट्री होंगे, ज्योग्राफी होंगे, पॉलिटी होंगे, इकोनॉमिक्स होंगे। Thank you, best of luck for your exam.